हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे, क्योंकि एग्जाम आपके बहुत जल्द आने वाले हैं। जैसे इलेक्शन हो जाएगा तो एग्जाम की डेट भी आपकी आ जाएगी, ठीक है। तो तैयारी अच्छे से करते रहिए। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे महाजनपद काल की, जानेंगे कि महाजनपद क्या होता है, कितने महाजनपद रहे, इनकी जानकारी हमें कहाँ से मिली, ठीक है, कितने प्रकार के ये होते हैं और जितने महाजनपद थे उनमें सबसे शक्तिशाली कौन था, किसकी क्या विशेषता थी। तो ये आज की वीडियो में हम कवर करेंगे। तो चलिए जान लेते हैं। छठी शताब्दी ईसा पूर्व, ठीक है, ये चीज़ याद रखना कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व, इसकी जानकारी हमें कब मिली है, महाजनपदों का उदय कब हुआ है, तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में इसका उदय हुआ, ठीक है। तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व महाजनपदों का उल्लेख हुआ, मतलब उदय हुआ। प्राचीन साहित्यों में सोलह महाजनपदों का उल्लेख है, ठीक है। अगर हम बात करें कि जो प्राचीन साहित्य थे, क्योंकि जानकारी तो हमें साहित्यों से ही मिली है ना सारी, पहले के टाइम की जानकारी कहाँ से मिली है, तो स्रोत मिले हैं उसके, या कहीं ना कहीं से उसकी जानकारी मिली है। तो जो महाजनपद थे इनकी जानकारी हमें कहाँ से मिली, तो प्राचीन जो साहित्य थे उनसे हमें इसकी जानकारी मिली। और क्या जानकारी मिली कि सोलह महाजनपद थे, ठीक है। कितने जनपद थे, तो सोलह महाजनपद थे। तो प्राचीन साहित्यों में सोलह महाजनपदों का उल्लेख है। इनके अस्तित्व की जानकारी बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय और जैन ग्रंथ भगवती सूत्र से मिलती है, ठीक है। अब इनकी जानकारी और कहाँ से मिलती है, तो एक बौद्ध ग्रंथ था जिसका नाम था अंगुत्तर निकाय, ठीक है, तो इससे हमें इसकी जानकारी मिलती है कि सोलह महाजनपद थे। और एक जैन ग्रंथ था जिसका नाम था भगवती सूत्र, ठीक है, तो उससे इसकी जानकारी मिलती है। एक नंबर में क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि महाजनपद कितने थे, इसकी जानकारी हमें कहाँ से मिलती है, कौन से बौद्ध ग्रंथ से मिलती है, तो आपको नाम लिखना पड़ेगा अंगुत्तर निकाय, एक नंबर में पूछ लेगा। ये पूछेगा कि कौन सा जैन ग्रंथ था जिससे हमें सोलह महाजनपदों की जानकारी मिलती है, तो वो है आपका भगवती सूत्र। तो ऐसे करके ये क्वेश्चन बनेंगे। इन जनपदों में सबसे शक्तिशाली महाजनपद था मगध, ठीक है। अगर सोलह महाजनपद की बात करें तो उसमें सबसे शक्तिशाली कौन सा था, तो मगध जो है वो सबसे शक्तिशाली था। जबकि सबसे दक्षिण में अस्मक था जो गोदावरी नदी के तट पर बसा हुआ था, ठीक है। अगर ज़्यादातर हम महाजनपदों की बात करें तो आपने इंडिया का मैप देखा होगा, तो आपने देखा कर्क रेखा जाती है, तो जितने भी महाजनपद हुए ज़्यादातर वो कर्क रेखा से ऊपर स्थित थे, ठीक है। जितने भी महाजनपद थे ज़्यादातर वो कहाँ स्थित थे, तो कर्क रेखा से ऊपर ही स्थित थे वो, ठीक है, उत्तर में स्थित थे। जबकि एक जो था वो आपका दक्षिण में स्थित था जिसका नाम था अस्मक, जो कहाँ पर स्थित था, तो वो गोदावरी नदी के तट पर वो स्थित था, ठीक है। ये चीज़ एक नंबर में पूछ लेगा कि कौन सा महाजनपद है जो दक्षिण में स्थित था, जो सबसे दक्षिण में स्थित था, तो वो था आपका अस्मक, ठीक है, जो गोदावरी नदी के तट पर स्थित था। सबसे शक्तिशाली कौन सा था, तो मगध था, ठीक है। ये गंगा नदी के दक्षिण में ये स्थित था, मतलब आज के टाइम में जो बिहार का एरिया है तो वो इसमें आ जाता है, ठीक है। तो मगध जो था वो आज के टाइम में बिहार का जो एरिया है वहाँ पर ये स्थित था। सबसे शक्तिशाली था क्योंकि उपजाऊ भूमि थी, गंगा नदी के आसपास का क्षेत्र था, काफ़ी उपजाऊ था, ठीक है, तो सबसे शक्तिशाली था ये। इन सोलह महाजनपदों का विवरण निम्न है। अब क्या कि कई बार इनकी राजधानियां पूछ ली जाती हैं, ठीक है। अब महाजनपद दिए गए हैं, महाजनपद से मतलब ये है कि छोटे-छोटे जो एरिया होते हैं उनसे बड़ा एरिया बनता है, फिर बड़ा एरिया बनता है, फिर जनपद बनता है, तो कई जनपदों को मिलाकर फिर महाजनपद बनता है, तो ऐसे करके ये महाजनपद बनते हैं, ठीक है। अब महाजनपदों की राजधानी पूछ ली जाती है कि चंपा किसकी राजधानी है, तो अंग की राजधानी, ये याद करना है आपको, ठीक है। जैसे अंग की राजधानी क्या है, तो चंपा है। मगध की राजधानी क्या है, तो इसकी इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना, राजगृह या गिरिव्रज, ठीक है, इसकी राजधानी थी।
कौशल जो है महाजनपद, इसकी राजधानी श्रावस्ती है जो उत्तर प्रदेश में ही स्थित है। काशी जिसे हम आज के टाइम में वाराणसी कहते हैं, ठीक है, तो इसकी राजधानी भी वाराणसी थी, बहुत पुराना शहर है ये। बज्जी की अगर हम बात करें तो इसकी राजधानी वैशाली है, ठीक है, ये गणतंत्र था बज्जी, पहला गणतंत्र था, ये चीज़ याद रखना। मल्ल की राजधानी क्या है? तो कुशीनारा जो है वो मल्ल की राजधानी है। चेदि की राजधानी सुक्तिमती है। कुरु की राजधानी इंद्रप्रस्थ है, ठीक है, आज के टाइम में जो हरियाणा और दिल्ली का क्षेत्र आता है वो इंद्रप्रस्थ का कहलाता है। पांचाल की अगर हम बात करें तो इसकी राजधानी अहिच्छत्र या काम्पिल है, जो फर्रुखाबाद का एरिया आता है वो इसमें आ जाता है आपका। फिर आता है आपका वत्स। वत्स की राजधानी है आपकी कौशाम्बी। मत्स्य की राजधानी है विराटनगर। सूरसेन या सूरसेन की राजधानी क्या है? मथुरा, ठीक है, जो मथुरा है आज के टाइम का, तो उसकी राजधानी थी ये, ठीक है, सूरसेन की राजधानी थी मथुरा उस समय। अस्मक की बात करें जो गोदावरी नदी के तट पर स्थित है, इसकी राजधानी थी पैठन। अवंती की राजधानी थी उज्जैन या महिष्मती। गांधार की अगर हम बात करें, ये पाकिस्तान के एरिया में उस टाइम था, पाकिस्तान अफगानिस्तान, तो इसकी राजधानी थी आपकी तक्षशिला। और कंबोज की राजधानी थी आपकी राजपुर या हाटक, ठीक है। तो ये कुछ महाजनपद हैं, उनकी ये राजधानी है, तो आपको इनकी राजधानी अच्छे से याद रखनी है। मथुरा याद रख लेना, उत्तर प्रदेश में जितनी भी आ रही हैं उन सबको तो याद ही रखना, जैसे श्रावस्ती है कौशल की, ठीक है, मगध की तो याद रखना क्योंकि सबसे शक्तिशाली है, और पांचाल की याद रखना, ठीक है, क्योंकि फर्रुखाबाद का एरिया जो है वो उत्तर प्रदेश में ही आता है। सूरसेन मथुरा की ये याद रख लेना, ठीक है। तो कुछ राजधानी है जो आपको याद करनी करनी है, जैसे काशी है, कौशल है, पांचाल है, वत्स की याद रख लेना जो आपको लगे कि हाँ आ सकती है, ठीक है। तो ये राजधानी है और ये महाजनपद है। अब देखिए ये इंडिया का मैप है। अब इंडिया के मैप में आपने आपको बताया था कि जो वो निकलती है कर्क रेखा, कर्क रेखा लगभग इधर से निकलती है ऐसे करके, ठीक है। तो कर्क रेखा के ज़्यादातर जो है ना वो उत्तर में ही स्थित है महाजनपद, ठीक है। देखिए ये देखिए काशी का एरिया है, ये वत्स का एरिया है, ठीक है, ये सूरसेन है मथुरा का एरिया, ये मत्स्य है, ये कुरु है, ठीक है, ये कौशल है, ये मगध है, ठीक है, ये अंग है, ये बज्जी है। तो ऐसे करके ज़्यादातर ये अवंती है और ये एक ही दक्षिण में स्थित है, वो है आपका अस्मक, ठीक है। तो ज़्यादातर जो है वो कहाँ पर स्थित है, ये देखिए कंबोज है, ये गांधार है। तो ज़्यादातर जो है वो भारत में उत्तर हिस्से में ज़्यादातर ये महाजनपद थे वो स्थित थे, ठीक है। एक ही दक्षिण में स्थित था, वो था आपका अस्मक, ठीक है। तो इन्हें याद रखना अच्छे से, ये पूरा मैप है इंडिया का। अब हम महाजनपदों के प्रकार देख लेते हैं कि महाजनपद हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए सरकार के स्वरूप के आधार पर महाजनपदों को दो भागों में वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। सरकार का जो स्वरूप होता है उसके आधार पर हम क्या करते हैं, महाजनपदों को दो भागों में विभाजित करते हैं। जैसे आज के टाइम में भी है कि सरकार के स्वरूप के आधार पर हम क्या करते हैं, देशों को बांट देते हैं लोकतांत्रिक में, गणतांत्रिक में, राजतंत्र कहाँ पर है, लोकतंत्र कहाँ पर है, ठीक है, ऐसे करके। तो वैसे ही महाजनपदों में भी था कि सरकार के स्वरूप के आधार पर हमने इसे दो भागों में बांट रखा था। पहला राजशाही जन महाजनपद और दूसरा गणतांत्रिक महाजनपद। तो राजशाही में वही है कि जो राजा है उसका बेटा राजा बनेगा, फिर उसका बेटा राजा बनेगा, जबकि गणतांत्रिक में क्या है कि लोगों द्वारा चुने जाते हैं, ठीक है, जो राजा महाराजा होते हैं वो लोगों द्वारा चुने जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे राजशाही महाजनपद की।
तो राजशाही महाजनपद में क्या है कि इसमें राज्य पर वंशानुगत राजा का या सरदार का शासन था। कौशल और मगध जैसे महाजनपदों में राजतंत्रीय प्रकार की सरकार का पालन किया जाता था। ठीक है, अगर हम बात करें राजशाही महाजनपद में तो ऐसे राज्य जो थे इसमें वंशानुगत चलता था। ठीक है, राजा जो है वो वंशानुगत बनेगा, राजा बनेगा, फिर उसका पुत्र बनेगा, फिर उसका पुत्र बनेगा। ठीक है, तो सामान्य लोगों के ऊपर कभी भी राजा बनने का वो नहीं आता है। ठीक है, तो इसमें जो राजा होता है उसी का पुत्र राजा बनता है। और इसमें कौन-कौन से राजा आते हैं, जैसे कौशल है, मगध है, ठीक है, प्रसेनजीत थे कौशल उसके, तो वो बने थे राजा, फिर उनका पुत्र बना। ऐसे मगध की बात करें तो पहले हर्यक वंश का शासन चलता रहा, फिर चंद्रगुप्त मौर्य आए, फिर उनके पुत्र बने, ठीक है, फिर अशोक बने, ऐसे करके ये चलता रहा। तो इसमें जो थे वो राजा का पुत्र ही राजा बनता था राजशाही महाजनपदों में। जबकि गणतांत्रिक महाजनपद में क्या होता है, तो गणतांत्रिक महाजनपद में क्या है कि इसमें राजा को समूह द्वारा चुना जाता है, यह वंशानुगत नहीं था। बज्जी, कुरु, मल्ल गणतांत्रिक महाजनपद थे। ठीक है, अगर गणतांत्रिक की बात करें तो इसमें राजा जो है वो चुना जाता है। ठीक है, लोग उसे वोट देते हैं, उसके आधार पर वो चुना जाता है। ये वंशानुगत नहीं था, ऐसा नहीं कि राजा का पुत्र ही राजा बनेगा, ऐसा नहीं होता इसमें। ठीक है, इसमें कौन-कौन से महाजनपद आते हैं, तो इसमें बज्जी है, कुरु है, मल्ल है, ये सारे कैसे थे, गणतांत्रिक महाजनपद थे। ठीक है, तो उस समय भी गणतांत्रिक और राजशाही दोनों प्रकार के महाजनपद पाए जाते थे। अब हम कुछ महाजनपद हैं उनके बारे में बात करेंगे। ठीक है, उनकी राजधानी, उनकी एक दो विशेषताएं, उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अंग की। अंग की राजधानी थी चंपा। ठीक है, अंग जो महाजनपद है इसकी राजधानी चंपा है। अगर इसकी वर्तमान स्थिति देखें कि कहाँ पर स्थित है, तो मुंगेर और भागलपुर का जो एरिया है वो अंग प्रदेश को दिखाता है। ठीक है, आज के टाइम में अगर आप बिहार का मैप देखें तो उसमें भागलपुर जो है बिल्कुल पश्चिम बंगाल बॉर्डर से लग रहा है। ठीक है, मुंगेर का जो एरिया है, ये जो एरिया है वो अंग को दिखाता था। ठीक है, अंग प्रदेश को दिखाता है। यह चंपा नदी और गंगा नदी के संगम पर स्थित है। ठीक है, अगर बात करें अंग कहाँ स्थित है, तो ये चंपा नदी जो थी और जो गंगा नदी थी उसके संगम पर ये स्थित था। यह अपने व्यापार और वाणिज्य के लिए जाना जाता है क्योंकि नदियाँ आसपास थी। ठीक है, और व्यापार के लिए जाना जाता था। इसे बिंबिसार द्वारा मगध साम्राज्य में मिला लिया गया था। ठीक है, तो इसे भी बाद में किसमें मिला लिया गया, मगध साम्राज्य में मिला लिया गया था। किसके द्वारा, तो बिंबिसार के द्वारा। ठीक है, तो इतना याद रखना आपको अंग के बारे में। दूसरा जो महाजनपद है वो आपका मगध। मगध की बात करें तो इसकी राजधानी है राजगृह या गिरिव्रज। ठीक है, तो इसकी राजधानी याद रखना, पूछेगा एक नंबर में। वर्तमान स्थिति की अगर हम बात करें, जो पटना का एरिया है, जो बिहार की राजधानी है पटना, तो इस एरिया में ये आता था आपका मगध। यह सबसे शक्तिशाली और समृद्ध महाजनपद था। ठीक है, सबसे शक्तिशाली की अगर हम बात करें तो कौन सा था, तो मगध था आपका, और ये महाजनपद था। इसकी राजधानी गिरिव्रज थी, लेकिन बाद में बिंबिसार ने इसका नाम बदल के राजगृह कर दिया। यह बाद में जैन धर्म का केंद्र बन गया था। ठीक है, तो बाद में इसमें जैन धर्म का ये केंद्र बन गया। तो मगध की अगर बात करें हम तो राजधानी इसकी राजगृह है, गिरिव्रज है। बाद में पाटलिपुत्र भी हो गई थी। ठीक है, जिसे हम पाट पटना के नाम से जानते हैं आज के टाइम में। वर्तमान स्थिति जो है पटना वाला एरिया है इसका। राजधानी गिरिव्रज थी, बाद में बिंबिसार ने क्या किया, इसका नाम बदल दिया और राजगृह कर दिया। यह जैन धर्म का एक प्रमुख केंद्र था। ठीक है, और बहुत शक्तिशाली था, गंगा नदी के दक्षिण में ये स्थित था। फिर आता आपका कौशल। कौशल महाजनपद की बात करें तो इसकी राजधानी श्रावस्ती थी। वर्तमान स्थिति की बात करें तो पूर्वी उत्तर प्रदेश, ठीक है, उत्तर प्रदेश का जो पूर्वी हिस्सा है तो वहाँ पर ये स्थित है।
अयोध्या, साकेत, श्रावस्ती इसके महत्वपूर्ण नगर थे, ठीक है। तो इसमें कौन-कौन से नगर आते हैं? तो उस समय जो अयोध्या था वो भी कौशल के अंदर आता था, ठीक है। साकेत है, श्रावस्ती है, ये सारे महत्वपूर्ण नगर थे। प्रसेनजीत बात करें तो यहाँ का प्रमुख शासक था, ठीक है। जो प्रसेनजीत जो थे वो यहाँ के प्रमुख शासक थे कौशल महाजनपद के। फिर हम बात करते हैं काशी की। काशी की राजधानी वाराणसी है और वर्तमान स्थिति बनारस है, ठीक है। आज के टाइम में जो बनारस है वो इसकी वर्तमान स्थिति है। यह अपने घोड़ों के बाजार और सूती वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध थी, ठीक है। अगर काशी की बात करें तो घोड़ों का बाजार वहाँ पे लगता था उस समय, और जो सूती वस्त्र थे उनके लिए ज़्यादा फेमस था। इसे बाद में कौशल महाजनपद में मिला लिया गया था, ठीक है। तो प्रसेनजीत जो थे इनके द्वारा कौशल महाजनपद में से मिला लिया गया था काशी को। फिर बात करते हैं नेक्स्ट जो हमारा महाजनपद है वो है आपका बज्जी। बज्जी की राजधानी जो है वो वैशाली है और वर्तमान स्थिति जो है वो बिहार में ही पड़ता है, ठीक है। बज्जी में सरकार के कुलीन तंत्र या गणतंत्र रूप का पालन किया जाता था, ठीक है। तो ये कैसा था? गणतांत्रिक था। इसमें जो राजा था वो लोगों द्वारा चुना जाता था। यह कई कुलों का संघ था जिसमें लिच्छवी सबसे शक्तिशाली थे, ठीक है। अगर हम बज्जी की बात करें तो उसमें कई सारे संघ शामिल थे, जिसमें सबसे शक्तिशाली कौन सा था? तो लिच्छवी था, ठीक है। तो इतनी चीज़ याद रखनी है आपको बज्जी के बारे में। फिर आता आपका छठा जो महाजनपद है वो आपका मल्ल है। मल्ल की राजधानी कुशीनारा है और वर्तमान स्थिति की बात करें तो आज के समय में जो देवरिया डिस्ट्रिक्ट है और उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में ही पड़ता है, तो देवरिया जो डिस्ट्रिक्ट है वो आता है आपका मल्ल के एरिया में, ठीक है। यह भी एक गणतंत्र था, ठीक है, गणतांत्रिक था ये भी। कुशीनारा में महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ था, ठीक है। कुशीनारा की अगर हम बात करें तो महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? तो कुशीनारा में हुआ था। फिर जो सातवां है आपका वो है चेदि। चेदि की राजधानी क्या है? सोतीवती या सुक्तिमती। इसकी राजधानी याद रखना है, थोड़ी टफ है इसलिए पूछी जा सकती है, ठीक है। तो चेदि की राजधानी क्या है? तो सोतीवती या सुक्तिमती। बंद वर्तमान स्थिति देखें तो बुंदेलखंड का जो एरिया आता है, ठीक है, उत्तर प्रदेश का आपने मैप देखा होगा, जो दक्षिण का एरिया वो बुंदेलखंड में आता है, तो वो वर्तमान स्थिति है इसकी, वहाँ पे चेदि महाजनपद पाया जाता था। यह एक राजशाही महाजनपद था, मतलब राजा ही, राजा का पुत्र ही राजा बनता था। इसका उल्लेख ऋग्वेद में भी किया गया। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है कि कौन सा महाजनपद है जिसका उल्लेख महा सॉरी कौन सा ऐसा महाजनपद है जिसका उल्लेख ऋग्वेद में किया गया है? तो चेदि जो महाजनपद है इसका उल्लेख ऋग्वेद में किया गया है। महाभारत काल में शिशुपाल यहाँ का राजा था, ठीक है। जो महाभारत का टाइम आपने देखा होगा तो शिशुपाल का नाम आपने बहुत सुना होगा, ठीक है। तो शिशुपाल जो था वो यहीं का शासक था। फिर जो आठवां महाजनपद है वो है आपका कुरु। इसकी राजधानी थी इंद्रप्रस्थ, जो आज के समय में मेरठ, हरियाणा, दिल्ली इस एरिया में पड़ता है, ठीक है। तो वर्तमान स्थिति क्या है? मेरठ और दक्षिण पूर्व हरियाणा, ठीक है। तो ये स्थिति है कुरु की, ज़्यादा इसके बारे में कुछ नहीं है। फिर आता है पांचाल। पांचाल की अगर राजधानी देखें तो अहिच्छत्र या काम्पिल्य जो है वो इसकी राजधानी है, क्योंकि ये दो भागों में बटा था, उत्तरी काम्पिल्य और दक्षिणी काम्पिल्य। तो एक की राजधानी जो थी वो अहिच्छत्र थी और दूसरे की राजधानी थी काम्पिल्य, ठीक है। ये फर्रुखाबाद का एरिया है। वर्तमान स्थिति की बात करें तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जो फर्रुखाबाद है वो आता है इसमें, ठीक है। पांचाल की बात करें तो प्राचीन ग्रंथों के अनुसार पांचालों के दो वंश थे, उत्तरी पांचाल और दक्षिणी पांचाल, ठीक है। तो मैंने बताया कि दो भागों में विभाजित था, उत्तरी पांचाल और दक्षिणी पांचाल। उत्तरी पांचाल की राजधानी जो थी अहिच्छत्र थी और दक्षिणी पांचाल की राजधानी काम्पिल्य थी, ठीक है। फिर दसवां जो आपका महाजनपद है वो आपका वत्स है। वत्स की राजधानी की बात करें तो कौशाम्बी है और वर्तमान स्थिति इलाहाबाद। इलाहाबाद का जो एरिया है उसमें पहले कौन सा महाजनपद था? तो वत्स, ठीक है। तो एक नंबर में ये चीज़ याद रखना।
वत्स का सबसे प्रमुख शासक जो था वो उदयन था, ठीक है। उदयन जो था वो सबसे प्रमुख शासक था, ठीक है। तो उदयन ने अपने पिता को मार दिया था और उसके पिता ने उसके पिता को मार दिया था, ठीक है। तो ये पितृहंता वंश के भी कहलाते हैं, ये चीज़ भी याद रखना। यह व्यापार और आर्थिक गतिविधियों के लिए जाना जाता था, ठीक है। वत्स किसके बारे में जाना जाता है? तो जो आर्थिक गतिविधियां थी, व्यापार था, इसकी वजह से ये जाना जाता था, ठीक है। तो ये दस आपके महाजनपद हो गए, ठीक है। दस जो इंपॉर्टेंट थे उनके बारे में ही आपको बताया गया, ठीक है। तो वैसे टोटल कितने हैं? सोलह हैं, और जो दस हैं इनके बारे में पूछा जा सकता है, इसलिए इनके बारे में बता दिया गया। तो ये टॉपिक आपका यहीं पे कंप्लीट होता है। अच्छे से पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको बाद में भी काम आएंगे, ठीक है। सोशल साइंस की ज़्यादातर हमेशा काम आती है, ठीक है, कोई भी आप एग्जाम देंगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.